Hello students, welcome to Step Up Academy. मेरा नाम है सुरभि तिवारी और मैं हूं आपकी Physics टीचर। आज हम करेंगे स्टार्ट Work and Energy का topic law of conservation of energy. Law of conservation of energy मतलब साफ-साफ हमें टॉपिक से ही समझ में आता है कि energy के बारे में बच्चों यहाँ बात हो रही है, और वो भी ये बात हो रही है कि energy एक ऐसी चीज़ है जिसको हम ना तो कभी क्रिएट कर सकते हैं, ना ही हम उसे destroyed कर सकते हैं। हम सिर्फ उसे एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये होता है law of conservation of energy. चलिए ठीक है, ये स्टेटमेंट जो था ये तो आप लोग समझ गए, लेकिन इसका एक्चुअल में यूटिलाइजेशन कैसे होता है, एक्चुअल में हम इसके कॉन्सेप्ट को कैसे समझें, तो एक छोटे से डेरिवेशन फॉर्म में मैं आपको समझाती हूँ। ठीक है, हम समझेंगे फ्रीली फॉलिंग ऑब्जेक्ट्स का law of conservation of energy. अब जब मैं किसी चीज़ को नीचे से ऊपर के उठा करके रखती हूँ तो that means कि मैं अपोजिट टू ग्रेविटी Work करती हूँ। मुझे कितना फोर्स लगाना पड़ेगा, जितना उसका वेट है। वेट मतलब मान लीजिए कि मेरे पास एक स्टोन है और उसका मास है 20 केजी और उसके साथ एक्सेलरेशन मल्टीप्लाई होगा, क्योंकि, अ, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन तो हर चीज़ पे लगता है, तो वो उसका वेट हो गया टोटल। तो मान लीजिए कि उसका टोटल जो वेट आ रहा है लगभग 30 केजी के अप्रॉक्स आ रहा है, तो मुझे कितना फोर्स लगाना होगा, मुझे 30 केजी ही फोर्स लगाना पड़ेगा। जब मैं उसे उठाऊंगी तो वो अपनी पोजीशन से डिस्प्लेस होगा और मान लीजिए मैंने उसे एच हाइट पर प्लेस कर दिया, तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पर Work डन मैंने किया, कैसे, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के साथ। अब क्योंकि यहाँ पे फोर्स लगा और डिस्प्लेसमेंट लगा, एक पर्टिकुलर हाइट पर मैंने उसे रख दिया, that means कि उसके अंदर क्या आ गया, अब उसके अंदर energy आ गई। कौन सी energy आ गई, तो M G H, potential energy. Potential energy कैसे समझे, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, वो भी क्या है, हाइट। तो M G into H potential energy उसके अंदर स्टोर्ड है। ठीक है, अब मान लिया मैंने कि वो जो ऑब्जेक्ट है वो मैंने बी पोजीशन पर यहां पर रखा हुआ था, तो इस केस में क्या energy इसके अंदर है, तो हमने इस चैप्टर में दो तरीके की energy पढ़ी, Potential Energy और Kinetic Energy. तो इस केस में इसमें है Potential Energy एम जी एच, और Kinetic Energy का क्या, तो Kinetic Energy क्योंकि यहाँ पर ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, कोई भी उसमें मोशन नहीं, कोई भी मूवमेंट नहीं है, इसलिए we zero होगा, इस वजह से Kinetic Energy ज़ीरो। तो अगर मैं टोटल energy की बात करूं तो M G H plus zero, that is total energy कितनी हो जाएगी, एम जी एच। ये कौन से पॉइंट पर, बी पॉइंट पर। अब हमारा लॉ कहता है कि energy जो है वो कभी भी destroyed नहीं होती, बस एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होती है। चलो अब आगे देखते हैं। अब मैंने इसे नीचे की तरफ फेंका, अब मान लीजिए फेंका तो उसमें मोशन होगा, मोशन होगा तो कुछ ना कुछ इनिशियल वेलोसिटी इसके अंदर आ जाएगी। अब यहाँ पे इसने डिस्टेंस एक्स कवर किया बी से ए पहुंचने में, ठीक है। तो अब इस पोजीशन पर हम निकालेंगे इसकी Potential Energy.
क्लियर है? तो यहाँ पर आपकी Potential Energy क्या हो जाएगी, यहाँ पे क्योंकि डिस्टेंस क्या हो गया, x हो गया, तो इसीलिए यहाँ से यहाँ तक जो आपका Potential Energy होगा वो क्या होगी, m <coughs> h माइनस एक्स, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हमने क्या किया, इतना डिस्टेंस कवर किया, ठीक है, दैट मीन्स कि मुझे ये डिस्टेंस निकालना पड़ेगा, h माइनस एक्स करना पड़ेगा, ठीक है भैया। तो हमारी Potential Energy हो गई m g h minus x. अब बात करेंगे Kinetic Energy की, तो Kinetic Energy कितनी हो जाएगी, तो हमें इसके लिए क्या करना पड़ेगा, Kinetic Energy का फॉर्मूला लिखने पड़ेगा सबसे पहले तो, तो वो होता है हाफ एम वी स्क्वायर, लेकिन यहाँ से मुझे वी स्क्वायर की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, तो वी स्क्वायर की वैल्यू हम <coughs> minus U square equals to two G S. अब यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ है, बी से ए आने में एक्स डिस्प्लेसमेंट हुआ, तो चलिए हम यहाँ पे एक्स की वैल्यू रख देंगे, तो ये हो जाएगा टू जी एक्स और ये हो जाएगा वी स्क्वायर माइनस जीरो। तो वी स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो गई, टू जी एक्स हो गई। अब अगर मैं टोटल Energy निकालूं तो टोटल Energy कितनी हो जाएगी बच्चों, तो ए पॉइंट पर जो टोटल Energy है वो हो जाएगी आपकी M G H minus M G X. ये कैसे किया, मैंने Potential Energy लिखा यहाँ से, और Kinetic Energy कितनी हो जाएगी हमारी, यहाँ से देखिए ये हो गया हाफ एम वी स्क्वायर की जगह हम लिख देंगे टू जी एक्स, तो ये टू से टू कैंसिल, तो ये हो जाएगा प्लस एम जी एक्स। तो एम जी एक्स से M G X cancel. Second case में भी देखो Energy कितनी आ रही है, एम जी एच ही आ रही है, मतलब कि Energy को भैया फॉर्म चेंज हो रहा है, Potential Energy से वो Kinetic Energy में थोड़ी सी आ गई है, लेकिन यहाँ पर भी एम जी एच Energy थी टोटल, यहाँ पर भी टोटल एम जी एच थी। अब चलिए पॉइंट सी की बात करते हैं। जैसे ही पॉइंट सी पर ऑब्जेक्ट आएगा तो अब इस केस में Potential Energy कितनी हो जाएगी बच्चों, Potential Energy will be zero, क्योंकि हाइट आपकी जीरो हो गई, पहले एच थी, अब यहाँ पर एच तो जीरो है, तो Potential Energy zero. Kinetic Energy कितनी हो जाएगी बच्चों, तो हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है। अगेन हम वी की वैल्यू निकालेंगे तो वी स्क्वायर इक्वल्स टू हो जाएगा v square equals to, uh, v square minus U square equals to two G H हम रखेंगे, क्योंकि टोटल डिस्प्लेसमेंट एच है, और इस तरह से v square equals to two G H होगा। तो अगर मैं इस वैल्यू में पुट करूँ तो ये हो जाएगा हाफ टू जी एच, टू से टू कैंसिल, ठीक है। हमारी जो टोटल Kinetic Energy होगी वो हो जाएगी एम जी एच। तो Kinetic Energy will be M G H, और इस हिसाब से हमारी टोटल Energy भी एम जी एच आ रही है। तो मतलब जब पॉइंट ए पे है, बी पे है या सी पे है, हर केस में आपकी जो टोटल Energy है वो एम जी एच है। तो ये प्रूफ करता है law of conservation of energy को कि Energy कभी भी destroy नहीं होती, ये एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होती है। जैसे जब वो बी पॉइंट पर थी तो उस पॉइंट पर हमें Potential Energy मिल रही थी, फिर हम नीचे आए तो धीरे धीरे वो Kinetic Energy में कन्वर्ट हो गई, फिर और नीचे आए तो Potential Energy कम होती जा रही है, Kinetic Energy बढ़ती जा रही है, और जैसे ही हम हॉरिजॉन्टल एक्सिस पर पहुँचते हैं, हम ग्राउंड पर पहुँचते हैं तो Potential Energy ज़ीरो और वहाँ पर Kinetic Energy आपको मिलती है। और इस हिसाब से हर जगह टोटल energy, चाहे वो किसी भी फॉर्म में हो, चाहे पोटेंशियल के फॉर्म में हो, चाहे काइनेटिक के फॉर्म में हो, हमें एम जी एच ही मिल रही है। तो यहाँ से ये डेरिवेशन अगर आप चाहते हैं तो कॉपी भी कर सकते हैं बच्चों। <coughs> अब यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिया हुआ है जिसको आपको ध्यान से पढ़ना है और इससे आप law of conservation of energy को और अच्छे से समझ जाएँगे। जैसे कि an object of mass 10 kg is dropped from a height of 5 metre. अब एक ऑब्जेक्ट है मेरे पास जिसको मैंने 5 मीटर की हाइट से, ठीक है, टोटल हाइट कितनी है यहाँ पे, h equals to 5 metre, ठीक है, मैंने उसे 5 मीटर हाइट से ड्रॉप किया है ना। Now fill in the blanks by computing the potential energy and kinetic energy. अब हर केस में आपको पोटेंशियल और Kinetic Energy निकालनी है, ठीक है। मान लीजिए 5 पे, ठीक है, उसके बाद 4 पे, ठीक है, यहाँ पर हाइट कितनी है, 4 है, उसके बाद 3 पर आपको निकालनी है, 2 पर निकालनी है और 1 पे निकालनी है। इसको आप यहाँ से हटा देते हैं, तो आप सोचेंगे कि मैम ये एक्स्ट्रा कहाँ से आ गया, ठीक है। तो आपको हर केस में ये बताना है कि इसमें कितनी कितनी Kinetic Energy और ये हुई है, ठीक है। अब चलो, सबसे पहले जब ऑब्जेक्ट 5 मीटर हाइट पर है, कितने हाइट पर है, 5 मीटर हाइट पर, तो वहाँ पर ऑब्जेक्ट प्लेस्ड है जिसका मास 10 केजी है, तो इसका मतलब यहाँ पे Potential Energy तो होगी एम जी एच, लेकिन Kinetic Energy ज़ीरो होगी। क्यों ज़ीरो होगी? क्योंकि यहाँ पर वो रेस्ट में है, कोई भी इसमें वेलोसिटी नहीं है, इसलिए Kinetic Energy ज़ीरो। तो अब एम जी एच की वैल्यू निकाल लें, तो एम जी एच ये तो ज़ीरो हो गया, ठीक है। एम जी एच की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो एम मतलब कि 10, ठीक है, और यहाँ पे जी को भी हम 10 मान रहे हैं क्योंकि क्वेश्चन में दिया हुआ है, और एच, एच कितना लेंगे, 5, तो इस हिसाब से हमारी energy कितनी हो गई, 500। तो टोटल energy 500, टोटल क्यों हो गई, 0 प्लस 500 करोगे तो 500 ही आएगा। नाउ नेक्स्ट, नेक्स्ट जब वो 4 मीटर की हाइट पर पहुँचती है तो हाइट कितनी है, 4 मीटर, लेकिन डिस्प्लेस कितना हुई, 5 से 4, मतलब कि 5 माइनस 4 दैट इज 1 मीटर डिस्प्लेसमेंट हुआ। तो इस केस में यहाँ पर बी पोजीशन की अगर मैं बात करूँ तो एम जी एच कितना हो जाएगा, एम जी एच की वैल्यू होगी, एम की जगह पर आप रखोगे 10 इंटू 10 और एच के प्लेस पर हम रखेंगे 4, क्योंकि हाइट की बात कर रहे हैं, तो दैट इज 400 जूल। अब अगर मैं बात करूँ Kinetic Energy की, तो Kinetic Energy <coughs> सॉरी, Kinetic energy क्या होती है? हाफ एम वी स्क्वायर। अब यहाँ पर मुझे v की वैल्यू निकालनी है, तो v स्क्वायर इक्वल्स टू क्या होगा? टू जी एस, और s की जगह डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ है? वन मीटर, तो ये होगा two into ten into one, that is twenty. तो वी स्क्वायर ट्वेंटी आ गया। Kinetic Energy कितनी हो जाएगी? हाफ इंटू टेन, और वी स्क्वायर की जगह हम रखेंगे ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा आपका टेन, दैट इज हंड्रेड जूल। ठीक है, तो Kinetic Energy कितनी आ गई आपकी? हंड्रेड जूल्स, और Potential Energy four hundred joule. That means total energy <coughs> sorry total energy हो गई फाइव हंड्रेड जूल। अब और आगे चलते हैं, है ना। अब किस पॉइंट पर देखते हैं? इस सी पॉइंट पर देखते हैं। तो यहाँ पे सी पॉइंट को मैं यहाँ कैलकुलेट करके दिखा रही हूँ। अब देखिए डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, फाइव से थ्री, <coughs> हम कितना नीचे आए, <coughs> टू मीटर डिस्प्लेसमेंट, तो एम जी एच की वैल्यू कितनी हो जाएगी? जी की जगह, एम की जगह टेन ही रखेंगे, जी भी टेन, एच तीन, three hundred joule. And Kinetic Energy निकाल लेते हैं। <coughs> तो at C kinetic energy half M V square, V square कितना हो जाएगा? टू जी एस, एस की वैल्यू कितनी है? टू मीटर, तो यहाँ पे टू रख दिया, that is two into ten into two, that is four hundred. ठीक है, फोर हंड्रेड ही आएगा, है ना। अब हम इसकी वैल्यू यहाँ पुट करेंगे तो ये हो जाएगा हाफ इंटू टेन इंटू फोर हंड्रेड, ये हो गया, कुछ गड़बड़ है, वी स्क्वायर की जगह हमने क्या लिखा है? Two G S, that is okay, forty होगा ये, मैंने फोर हंड्रेड लिख दिया गलती से, ठीक है। तो ये हो गया फोर फोर्टी और यहाँ पर भी ये फोर्टी हो जाएगा बच्चों, ठीक है। तो ये हो जाएगा, क्या है ना कि वहीं वहीं मैं थोड़ा सा सॉल्व कर दे रही हूँ तो दिक्कत हो गई है। तो हो गया टू हंड्रेड, है ना। तो अब Kinetic Energy टू हंड्रेड जूल और आपकी Potential Energy कितनी आ रही है? थ्री हंड्रेड, टोटल कितनी हो गई? फाइव हंड्रेड। अब देखो बच्चों, बाकी का जब आप सॉल्व करते जाओगे तो ये आपको थ्री हंड्रेड जूल मिलेगा, ये आपको टू हंड्रेड जूल मिलेगा एंड यू विल गेट फाइव हंड्रेड। आगे और सॉल्व करोगे तो यू विल गेट फोर हंड्रेड हेयर, यहाँ पे आपको मिलेगा वन हंड्रेड और ये हो जाएगा फाइव हंड्रेड। सबसे लास्ट पॉइंट पर जस्ट अबव द ग्राउंड पहुंचोगे तो ये हो जाएगी फाइव हंड्रेड जूल और ये ज़ीरो।
और टोटल energy 500। तो आप देख रहे हो कि जब आप ऑब्जेक्ट को ऊपर से नीचे की तरफ आपने ड्रॉप किया तो धीरे-धीरे उसकी Potential Energy किसमें कन्वर्ट होती जा रही थी, Kinetic Energy में। लेकिन जो टोटल energy का कंजर्वेशन हो रहा है वो सेम ही है, चाहे हम किसी भी फॉर्म में energy को लें। तो 500 जूल ही हमें टोटल energy हर केस में मिल रही है और इस क्वेश्चन से हमें law of conservation और ज़्यादा क्लियर हो गया। एक बार इसको आप खुद भी परफॉर्म करके देखिएगा, कैलकुलेशन में कोई दिक्कत जा रही हो तो एक बार आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लें और इसके बाद इसे अपनी नोटबुक में बहुत अच्छे से लिख लें। ठीक है बच्चों, आओ आगे बढ़ेंगे। ठीक है, चलिए। A man is moving with a high velocity of 30 metre per second. अब एक आदमी है जो कि 30 मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी से चल रहा है। Determine the total mechanical energy of the man weighing 60 kg if he is on a height of 50 metre at this speed. Take G equals to 10 meter per second. अब देखिए यहाँ पर आपको उसकी टोटल मैकेनिकल energy निकाल के बतानी है कि टोटल कितनी energy उसने यूज़ की। तो मैं, आ, सबसे पहले तो वो आदमी जो है वो कितनी वेलोसिटी से चल रहा है, 30 मीटर पर सेकेंड। अब उसका टोटल मैकेनिकल energy आपको निकालना है और वो 60 किलो का सामान उठा रहा है if he is on height of 50 metre. अब देखिए इस केस में हमें क्या करना पड़ेगा, टोटल मैकेनिकल energy निकालनी है, उसने कितना काम किया है ये आपको बताना है। तो इसमें हमें दोनों चीज़ें करनी पड़ेगी क्योंकि वो वेलोसिटी में भी है और उसने कोई सामान भी एक पर्टिकुलर हाइट पर उठाया है जो कि 50 मीटर की है। तो यहाँ पर अगर मैं टोटल मैकेनिकल energy की बात करूंगी तो वो होगी पोटेंशियल प्लस Kinetic Energy. तो हमें दोनों को ही कैलकुलेट करना पड़ेगा। जैसे कि मास है 60 केजी, ठीक है, 60 केजी मास है, वेलोसिटी v है और हाइट 50 है। तो पोटेंशियल और Kinetic Energy मिल करके टोटल energy बनाते हैं। तो Potential Energy mgh, तो mgh की जगह पर आप क्या रख दोगे, हाइट इज 50, तो सिंपल से निकल जाएगा। और Kinetic Energy का हम कैलकुलेशन कर लेंगे। दैट मीन्स कि जो टोटल उसका मैकेनिकल energy है वो है 57,000 joules. Okay, now transformation of energy are various, uh, forms inconvertible? क्या सारे फॉर्म्स ऑफ energy इनकन्वर्टिबल होते हैं? One form energy can be converted into other form of energy and this phenomena is called the transformation of energy. तो सबसे पहले तो transformation of energy का मतलब यही होता है कि जब आप एक energy को फॉर्म, के फॉर्म को दूसरे energy के फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हो, ठीक है, एक energy को के एक फॉर्म से उसको उसके दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हो, तो this is known as the transformation of energy. तो when an object dropped from some height, its potential energy continuously converts into kinetic energy. तो इस जैसे ट्रांसफॉर्मेशन कैसे हो रहा है, जब आप किसी ऑब्जेक्ट को ऊपर से नीचे की तरफ फेंकते हो तो अभी जैसे हमने पिछले एग्जाम्पल में ही देखा कि उसकी Potential Energy धीरे-धीरे Kinetic Energy में कन्वर्ट हो रही है। When object is thrown upward, और जब आप उसे ऊपर की तरफ फेंकते हो, its kinetic energy continuously converts into potential energy, क्योंकि वो एक जगह ऊपर जाके रुकेगा और जब रुकेगा तो स्टॉप होगा और वेलोसिटी ज़ीरो हो जाएगी, तो मतलब हाइट पर जाकर के Kinetic Energy ज़ीरो। तो जब हाइट गेन करता है तो धीरे धीरे Potential Energy बढ़ती है और जब नीचे आता है तो Kinetic Energy बढ़ती है, मतलब कि दोनों ही केस में energy का ट्रांसफर हो रहा है। और एग्जाम्पल देख लेते हैं। Green plants prepare their own food by using solar energy through the process of photosynthesis. अब यहाँ पर भी ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ energy है, जैसे सन से हमने सोलर energy ली, उसका यूज प्लांट्स करते हैं, प्लांट्स फोटोसिंथेसिस करके अपनी energy उसे ग्लूकोज के फॉर्म में स्टोर करते हैं, मतलब केमिकल energy वो बनाते हैं। तो सोलर energy किसमें कन्वर्ट हो रही है यहाँ पर? यहाँ पर सोलर कन्वर्ट हो रही है केमिकल में। क्लियर है? Next, the bound spring in the toy car passes potential energy. As the spring is released, its potential energy changes into kinetic energy. कोई भी स्प्रिंग वाला टॉय जो होता है उसमें Potential Energy होती है और जैसे ही स्प्रिंग छूटती है तो Kinetic Energy में वो कन्वर्ट होती है। तो यहाँ पर पोटेंशियल और Kinetic Energy ट्रांसफर हो रहे हैं। स्ट्रेच्ड बो, अब एक हमारे पास बो है, जब आप उसे खींचते हो तो वो Potential Energy है, जब आप उसे छोड़ेंगे तो वो Kinetic Energy हो जाती है। So as it is released, the potential energy of the stretched bow gets converted into kinetic energy of arrow which moves in the forward direction with larger velocity. तो वो सामने की तरफ वेलोसिटी में जाएगा। तो हमने उसे एक पर्टिकुलर हाइट पर ले आए, एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पर ले आए, तो उसमें पोटेंशियल आ गया। जैसे आपने छोड़ा तो वो मूव करेगा, मूव करेगा तो उसमें वेलोसिटी होगी, दैट मीन्स कि potential is converted into kinetic energy. So this is known as the transformation of energy. अब what are the different instruments which is used to convert और transform the energy? So सबसे पहला है इलेक्ट्रिकल मोटर। इलेक्ट्रिकल मोटर एक ऐसा डिवाइस है जो कि इलेक्ट्रिकल पावर को मैकेनिकल पावर में कन्वर्ट करता है, या सिंपल सी बात है कि आपको इलेक्ट्रिकल energy से मैकेनिकल energy मिलती है। जैसे कि हमने स्विच ऑन किया तो मोटर चालू हुई और वहां पे सामने शाफ्ट घूमता है, तो क्यों घूम रहा है? क्योंकि मैंने इलेक्ट्रिकल energy दी और वो उसे घूमना, घूमना क्या कहलाएगी? मैकेनिकल energy. रोटेट करना, रोटेशन इज मैकेनिकल energy. या फिर कोई भी मूवमेंट अगर हो रहा है, एक energy लेने के बाद दूसरे में मूवमेंट हो रहा है, तो that is mechanical energy. तो यहाँ पर इलेक्ट्रिकल से मैकेनिकल बन रही है। अब हमारे जो बड़े-बड़े से प्लांट होते हैं वहाँ पे energy इलेक्ट्रिकल energy बनती है। कैसे बनती है? जैसे आपने बचपन में एक डायग्राम पढ़ा होगा कि टरबाइन के ऊपर पानी गिरता है तो वो घूमता है, घूमने से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, मतलब कि रोटेशन हुआ और इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हुई। तो mechanical energy converted into electrical energy here. तो इलेक्ट्रिकल जनरेटर एक ऐसा डिवाइस है जो कि मैकेनिकल energy को इलेक्ट्रिकल energy में कन्वर्ट करता है। Now steam engine, heat energy converted into kinetic energy. Electric bulb, the electrical energy converted into light energy. Dry cell, chemical energy converted into electrical energy. Solar cell, light energy converted into electrical energy. तो here यहाँ पे हर केस में क्या हो रहा था बच्चों? Transformation of energy. तो energy लास्ट में ये कहूंगी कि ये कभी भी क्रिएट नहीं की जा सकती, ना ही डिस्ट्रॉय होती है। ये एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होती है और इन्हें कन्वर्ट करने वाले सारे इंस्ट्रूमेंट्स के नाम मैंने आपको बताए। तो आई होप ये वीडियो आपके समझ में आया होगा, न्यूमेरिकल्स आपके समझ में आए हैं। कहीं पर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं और अगर कोई सजेशन है तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। अब हम इसके में इसके चैप्टर के में पढ़ेंगे एक नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है पावर। तो पावर क्या होती है वो हम जानेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए इतने प्यार से वीडियो को देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।